हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION के अंदर। जैसे कि गाइस आप सबको पता है कि React इंटरव्यू की सीरीज कंटिन्यू हो रखी है और जिसके अंदर हमने पांच वीडियोस बना लिए हैं। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो गई है तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है और मेरी स्क्रीन पे भी आपको ये सेकंड नंबर की प्लेलिस्ट दिख रही होगी। यहाँ पे आप जाएंगे CODE4EDUCATION के चैनल पे और प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको ये प्लेलिस्ट सेकंड नंबर पे मिल जाएगी, जाके देख सकते हैं वीडियोज। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का गाइस, क्योंकि बिगिनर लेवल पे भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है और एडवांस लेवल पे भी पूछा जाता है, क्योंकि ये React की एप्लीकेशन से ऑप्टिमाइज से रिलेटेड है ये क्वेश्चन। तो इस वीडियो में देखेंगे हम इस क्वेश्चन के बारे में कि किस तरीके से प्रॉपर तरीके से आप इसका आंसर दे सकते हैं, थ्योरी वाइज भी और प्रैक्टिकल में कैसे करके दिखाएंगे आप इन सारी चीजों को। ओके, तो वीडियो के अंदर जो क्वेश्चन है वो प्रॉपर देखने से पहले गाइस, आप में से बहुत सारे लोग नए हैं CODE4EDUCATION पे, तो उनसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि CODE4EDUCATION पे आए और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आए, जिस पे आने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारी प्लेलिस्ट देख-, देखने को मिलेंगी। लाइक कॉलेज से आप कॉर्पोरेट में कैसे आएंगे, React की सीरीज जो कंटिन्यू कर रहे हैं आप अभी जो देख रहे हैं वो, अब्रॉड के से रिलेटेड, रोड मैप से रिलेटेड सारे रोड मैप है आपके, Redux, React Router V6, React की आपकी सीरीज लेटेस्ट React 18 के साथ में, React के project, advance JavaScript, basic JavaScript, JavaScript के project, tips and tricks, Bootstrap 5 आपका, बूटस्ट्रैप 5 के projects, HTML, CSS और बहुत सारी चीजें। जितनी भी चीजें आपकी वेब डेवलपमेंट के अंदर लगती है ना, वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे इस चैनल के ऊपर अवेलेबल हैं। जाएं, देखें। उसके बाद में कहीं पे भी आपको कोई डाउट लगता है गाइस तो कमेंट करके अपने क्वेश्चन को आप पूछ सकते हैं या वन टू वन कनेक्ट कर सकते हैं मेरे से किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब जितनी भी चीजें ये हैं आपके पास में, इनके Source Code कहाँ से मिलेंगे? मानिए कोई वीडियो देख रहे हैं और आपको उस वीडियो का Source Code चाहिए, तो हमारे पास में दो ऑप्शन है Source Code प्रोवाइड कराने के। पहला, GitHub से मिलेगा आपको, जो भी Source Code आपको React से रिलेटेड है वो GitHub पे रखा हुआ है हमने, और जो भी अलग कोर्सेज मैंने आपको दिए हैं वो सारी की सारी चीजें हमारी वेबसाइट code4education.com इस पे अवेलेबल है। यहाँ पे जाएं, यहाँ पे डाउनलोड करें और यूज करें उसको, ओके, और सीखें जितना ज्यादा हो सके। एंड इसके बाद में कहीं पे भी आप में से बहुत सारे लोगों को नीड की जरूरत है कि वन टू वन कनेक्ट करते हैं मेरे साथ में, तो आप यहाँ पे टॉपमेट के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ में। आप यहाँ पे बहुत मिनिमम प्राइस रखा है मैंने, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म जो भी लेता है उसके अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे मैंने जो भी प्राइस रखे हैं आप इसको यहाँ पे चूज करें। जो भी सेक्शन आपको चाहिए मेरे से वन टू वन हेल्प, जिस भी चीज में कॉल शेड्यूल होगी, हम मैं आपकी प्रॉपर तरीके से हेल्प करने की कोशिश करूंगा यहाँ पे। ओके, तो ये चीज हो गई आपकी कि Source Code कहाँ से मिलेगा, वन टू वन कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ये सारी चीजें। ओके, अब बात आती है यहाँ पे आज के क्वेश्चन की। ओके, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे रखा है आपका लेजी ऐप। जैसे कि आपने GitHub के ऊपर भी देखा कि वहां टाइटल लिखा हुआ था आपका React lazy loading, तो वही पढ़ेंगे हम आज के इसके अंदर, बट उसके साथ में भी थोड़ी सी ट्विस्ट है क्वेश्चन के अंदर कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है मार्केट में। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। सो गाइस यहाँ पे मेरे सामने आपको क्वेश्चन यहाँ पे विजिबल हो भी रहा होगा, Lazy Loading का कंपोनेंट। ओके, सबसे पहले तो आप समझ गए कि Lazy Loading करके दिखानी है आपको रिएक्ट एप्लीकेशन के अंदर। पहला scenario done. Okay, then task proper है क्या, इसको समझने की कोशिश करें आप पहले। Implement lazy loading for a component in a React app, ensuring that the component only loads when it's needed. Okay, जब इसकी जरूरत हो तभी जाके ये चीजें हो। तो मैं यहाँ पे आपको कौन से कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे समझाऊंगा कि Lazy Loading कैसे इंप्लीमेंट करते हैं एंड then उसके एरर्स को कैसे हैंडल करा जाता है, ये सारी चीजें। ओके, तो यहाँ पे वो क्या-क्या स्किल सेट चेक करना चाहता है इंटरव्यूअर आपका। यहाँ पे वो React Lazy Loading देखना चाहता है, Suspense देखना चाहता है, आपका कोड स्प्लिटिंग और परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन, ये सारी नॉलेज यहाँ पे वो चेक करना चाहता है कि आपके पास में अगर फ्रंट एंड डेवलपर जा रहे हैं आप और रिएक्ट का इंटरव्यू दे रहे हैं तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ओके, तो ये क्वेश्चन समझ गए आप। तो चलते हैं यहाँ पे इसको प्रैक्टिकल करने के लिए अपने वीएस कोड के एडिटर पे। सो यहाँ पे आ गए हम अपने वीएस कोड के ऊपर। ओके, कुछ इस तरीके से है, काफी चीजें मिलती हैं हमें अगर हम वीट के साथ में एप्लीकेशन सेटअप करते हैं, जैसे मैंने पिछली वीडियो में भी समझाया था आपको, तो वो सारी चीजें मैंने यहाँ पे रिमूव कर दी है। जस्ट जो भी चीजें हमें रिक्वायर्ड है वो हमने यहाँ पे रखी हुई है। तो वन बाय वन करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे इंपोर्ट लेते हैं पहले, ठीक है। इंपोर्ट लेने के बाद में कुछ चीजों की हमें रिक्वायरमेंट लगेगी। सबसे पहले तो वही Suspense जो मैंने आपको दिखाया था, then इसके बाद में लेजी एंड इसके बाद में यूज स्टेट भी होगा हमारे पास में। ओके, यूज इफेक्ट भी करेंगे हम, ये सारी चीजें हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। ओके, वन बाय वन इसे यूज करा जाएगा। एक और पैकेज लगेगा यहाँ पे, ठीक है, प्रॉप्स से रिलेटेड, ठीक है। ये वाला पैकेज आपने बहुतों ने नहीं देखा होगा, बहुतों के लिए नया होगा। तो यहाँ पे देखिए ये वाला पैकेज हमें यूज करना है टाइप्स के लिए, ठीक है। जो भी चिल्ड्रन के कंपोनेंट्स हम बनाते हैं जब लेजी कंपोनेंट्स के साथ में, तो वहां पे हमें जावास्क्रिप्ट के एरर देखने को मिलते हैं गाइस। पहला, हम उस एरर के लिए हम Error Boundary यूज करेंगे, ठीक है। सेकंड, हम उसके टाइप्स के लिए भी हम यहाँ पे चीजें यूज करेंगे जो मैं यहाँ पे पैकेज यूज कर रहा हूँ। ओके, उस तब जाके हमारा यहाँ पे अच्छा कोड बनेगा ये। ओके, इतनी चीज क्लियर है आपको। तो सबसे पहले अभी हमें करना क्या है, एक कंपोनेंट चाहिए अब हमें। तो मैं क्या करता हूँ, एसआरसी के अंदर यहाँ पे माई कंपोनेंट बना लेता हूँ एक मैं, ठीक है। ओके, यहाँ पे मैंने क्या करा, ओके फाइल का पाथ ही नहीं दिया मैंने, यहाँ पे ये आपका जेएसएक्स बनेगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे फाइल बन गई है हमारी। अब यहाँ पे फाइल बनाने के बाद में अब क्या करना है आपको, यहाँ पे हमें क्या दिखाना चाहिए, यहाँ पे जस्ट हम अभी ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको कॉन्स्ट लेना है, ठीक है। और माई कंपोनेंट है ये सबसे पहले आपका माई कंपोनेंट आ गया आपका। एरो फंक्शन बना रहे हैं बेसिकली हम यहाँ पे कि कंपोनेंट के लिए जो भी हमें दिखाना है वो रिटर्न ले लेंगे एक, रिटर्न ले लेंगे एक, ठीक है। इस रिटर्न के बाद में आपका क्या आ जाएगा, मेरा माई कंपोनेंट आ जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं लिख भी लेता हूँ यहाँ पे सक्सेसफुल, जो भी आप चाहें वो रख सकते हैं, बट मैं आपको बस समझाने के लिए ये चीजें रख रहा हूँ यहाँ पे कि आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चाहते तो हम एक्सपोर्ट वहीं लगा देते, बट आप चाहें तो यहाँ पे डिफॉल्ट और फिर उसके बाद में स्पेस, ओके सॉरी।
यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे आ जाएगा आपका माई कंपोनेंट। ये देखिए ये कंपोनेंट हमारा बन चुका है। इस कंपोनेंट को सबसे पहले अब मैं अगर कॉल करवाना होगा तो देखिए कैसे करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, सपोज मानिए कि मैंने ये कंपोनेंट यहाँ पे कॉल करवा लिया, ओके, ये कंपोनेंट आ गया। इस कंपोनेंट के आने के बाद में मैं यहाँ चलता हूँ, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए हेडिंग तो मिल रही थी आपको देखने के लिए, एंड then component जो हमने बनाया है अभी वो कंपोनेंट भी यहाँ पे दिख रहा है। बट अभी है मैटर किस चीज का, मैटर है आपका, आपका परफॉर्मेंस से रिलेटेड। तो उसको टेस्ट करने के लिए इंस्पेक्ट करेंगे हम, नेटवर्क के अंदर चलेंगे। नेटवर्क के अंदर आने के बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जैसे फोर जी अभी सिलेक्ट है, राइट, मैं हटा देता हूँ, नो थ्रॉटलिंग पे करते हैं और रिफ्रेश करते हैं। अभी रिफ्रेश करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पे माई कंपोनेंट जेएसएक्स है, यहाँ पे आपका 304 फर्स्ट, एंड यहाँ पे आप देखेंगे देखिए 145 बाइट्स, ये फाइल अभी इतनी है और आपका मिली सेकंड 2 सेकंड का जो भी ले रहा है ये। अभी जब हम इसके अंदर इंप्लीमेंट करेंगे आपका लेजी, ठीक है, तब देखना यहाँ पे कितनी सारी चीजें चेंज हो जाएंगी, ओके। और यहाँ पे आपका दिखेगा, यहाँ पे आपका चंक्स का साइज भी आपको दिख रहा होगा, 1 सेकंड 1 सेकंड ले रहा है आपका ये। ऑलरेडी वीट क्या करता है, इसको कस्टमाइज कर देता है। अगर मैं वीट नहीं यूज करता तो आपको एक्चुअल में यहाँ पे थोड़ा सा हैवियर साइड दिखता रिएक्ट का, बट वीट ऑलरेडी कस्टमाइज करके उसको और ज्यादा ऑप्टिमाइज बना रहा है, तो यहाँ पे और कम मिल रहा है अभी, ठीक है। तो ज्यादा इतना इंपैक्ट देखने को मिलेगा नहीं आपको। बट इसे करना कैसे है, ठीक है, ये समझते हैं अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं लेजी के लिए, ठीक है, Lazy Loading का जो हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं, सबसे पहले कॉन्स्ट, ठीक है, माई कंपोनेंट पहली चीज, और जो मैंने कंपोनेंट यहाँ पिक करा है इसको मैं यहाँ से कर दूंगा रिमूव, ठीक है, यहाँ से भी रिमूव कर देते हैं, वन बाय वन करेंगे तो अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो यहाँ पे लेजी लेते हैं, लेजी लेने के बाद में जो फंक्शन हमें मिलता है इसके अंदर आपका एरो फंक्शन, ठीक है, पहली चीज। अब इस एरो फंक्शन के बाद में देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्या करता हूँ, न्यू प्रॉमिस, ठीक है, प्रॉमिस मैंने डिफाइन करा पहले तो मैंने, एंड then इसके बाद में आपका यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, या तो मैं प्रॉमिस के साथ कर देता हूँ जिसमें आपका सेकंड्स लोडिंग वोडिंग ये सब दिखाना होगा, या तो हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए चलिए मैं प्रॉमिस वाला एग्जांपल आपको नेक्स्ट देता हूं इसके बाद में। पहले मैं क्या करता हूँ, सीधा लेजी लेता हूँ, लेजी के बाद में डायरेक्टली डायरेक्ट हमारा यहाँ पे क्या करते हैं, कंपोनेंट्स को उठा लेते हैं, it means कि इंपोर्ट करवा लेते हैं लाइक that. ये देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है, स्लैश माई कंपोनेंट, इतनी चीज डन है। ये चीज आपको क्लियर है कि यहाँ पे हमारी ये चीज आ गई है। अब इसके बाद में मानिए मैं इसको कंपोनेंट की तरह पिक कराना चाहता हूँ, तो देखिए मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से रख लूंगा। आपको क्या लगता है यहाँ पे हमारा कंपोनेंट का जो भी टेक्स्ट हमने रखा था वो अब यहाँ पे प्रिंट होगा? तो चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए यस परफेक्टली यहाँ पे हमें चीजें दिख भी रही हैं। ओके, तो अब आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे हमारा कंपोनेंट अभी आ भी रहा है, ठीक है। इसको बंद कर लेते हैं, इसकी जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे हमारे पास में टेक्स्ट आ रहा है। अब क्या करना है नेक्स्ट, ये तो हो गया बस एक चीज की लेजी इंप्लीमेंट कर दिया हमने, बट अभी क्या है कि हमने एरर वाला सिनारियो रखा ही नहीं। अब एरर मैं क्या बता रहा था आपको कि जितने भी एरर बाउंड्रीज होती हैं, जो कि आपका जावास्क्रिप्ट और रिएक्ट का जो कॉन्सेप्ट है, जावास्क्रिप्ट के जितने भी एरर्स होते हैं कंपोनेंट से, रेंडरिंग से रिलेटेड, ठीक है, लाइफ साइकिल मेथड्स जो मैंने पढ़ाए थे आपको, वो जितनी भी चीजें हैं आपकी, आपकी ऐप जो होती है उसको क्रैश होने नहीं देता। वो पर्टिकुलर उस कंपोनेंट्स के जितने भी एरर होंगे वो उसको हैंडल कर लेता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड उसके साथ में हमारे को फॉल बैक यूआई इंपॉर्टेंट होती है कि आपका अगर वहां पे वो कंपोनेंट नहीं आया तो उसके बदले क्या दिखा सकते हैं जिससे कि यूजर इंटरफेस अच्छा हो सकता है। ओके, आप समझ रहे हो मैं क्या बता रहा हूँ ये सारी चीजें। तो उसके लिए अब क्या करना होगा हमें, अब वहां पे आप इस चीज को कंट्रोल कैसे करोगे, ठीक है, Error Boundary, ठीक है, बाउंड्री को कैसे कंट्रोल करोगे वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका कॉन्स्ट आ जाएगा Error Boundary, ठीक है, सेम आपको फंक्शन ले रहे हैं हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से। बाकी मैं आपको वो मेथड भी बताऊंगा जो वो न्यू प्रॉमिस वाला बता रहा था, वो जिसमें लोडिंग के साथ में, ठीक है, उससे पहले भी हम कर सकते हैं नेटवर्क के साथ में, जो मैंने अभी ओपन करके आपको दिखाया था, बट मैं उस मेथड को भी बताऊंगा कि जिससे कि आप और अच्छे से समझ सकें उस चीज को, ठीक है। चिल्ड्रन लेंगे यहाँ पे हम, जो भी हमारा कंपोनेंट होगा वो चिल्ड्रन की तरह ट्रीट करेंगे हम उसको। Then यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्टेट, ठीक है, एरर लेते हैं सबसे पहले तो हम, एंड सेट हैश एरर कर देंगे हम इसको, ठीक है। एंड यहाँ पे आ जाएगा use state, okay use effect नहीं, यूज स्टेट, ठीक है। और ये बाय डिफॉल्ट क्या होगा, बाय डिफॉल्ट इसको करते हैं फॉल्स। देखिए बहुत मिस्टेक हो रही है आज। इसके बाद यहाँ पे हम लेंगे आपका यूज इफेक्ट, ओके। इसके बाद में सेम इसके अंदर आएंगे यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से, एंड यहाँ पे, ठीक है, इसकी डिपेंडेंसी एम्प्टी रहेगी अभी। अब क्या करेंगे इसके अंदर, देखिए मैंने आपको क्या सिखाया था, मैंने आपको इवेंट लिसनर सिखाया था विंडोज के जावास्क्रिप्ट के अंदर, करेक्ट। अब वही करने की कोशिश करेंगे हम यहाँ पे। सबसे पहले कॉन्स्ट, ठीक है, हैंडल, ठीक है, एरर, और यहाँ पे डायरेक्टली ले लेंगे हम कुछ इस तरीके से, और सेट हैश एरर को हम क्या करेंगे यहाँ पे ट्रू करेंगे। अगर जैसी हमें ये Error Boundary के अंदर जो चिल्ड्रन है वो नहीं मिलता या जो भी उसके अंदर एरर्स आ रही हैं, फिर हमें यहाँ पे ये चीजें हेल्प करेंगी। ओके, यहाँ पे आप क्या करते हैं, window dot add event listener लेते हैं, ठीक है, इसका नाम यहाँ पे एरर कर देते हैं, ये देखिए कुछ इस तरीके से, और जो अभी हमने ऊपर ये बनाया इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से पास कर देंगे यूज इफेक्ट के अंदर।
ठीक है, इतनी चीज डन। देन इसके बाद में अब क्या, क्योंकि यहाँ पे रिटर्न भी करवाना है कुछ, तो रिटर्न करवाएंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए शॉर्ट फॉर्म, ठीक है, एरो फंक्शंस के में। अब यहाँ पे हमारा विंडोज है, रिमूव भी तो करवाना बहुत इंपॉर्टेंट है। यस, तो रिमूव में क्या करेंगे हम, जब हमें वो कंपोनेंट्स अच्छे तरीके से मिल जाएगा, इंपोर्ट हो रहा है, तो सारी चीजें हम यहाँ पे एरर हैंडल के थ्रू रिमूव करवा देंगे। ये चीज हो गई, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट, अब क्या, यहाँ पे रिटर्न लगाएंगे एक और हैश एरर है, ठीक है। अगर ये मिलता है हमें एरर, तो क्या दिखाना चाहिए यूजर को, जिससे कि यूजर समझ सके या फिर डेवलपर समझ सके कि भाई इशू है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कुछ इस तरीके से, एरर लोडिंग कंपोनेंट, ठीक है, ये चीज डन। तो ये है टर्निंग ऑपरेटर, तो इसको हटाएंगे, एंड देन अगर है सक्सेसफुल तो चिल्ड्रन आ जाए, ये चीज डन है, ठीक है। अभी ये कॉल नहीं करवाई मैंने, ठीक है, अभी जस्ट हमने बनाई है, ओके। अब इसके बाद में मैंने आपसे कहा था वो टाइप्स डिक्लेयर करने के लिए, क्योंकि वो जावास्क्रिप्ट के एरर देता है ना, उसको कं-, कैसे कंट्रोल करोगे, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें डिफाइन करने पड़ेंगे आपकी चीजें क्या। सबसे पहले आपका Error Boundary पहली चीज, एंड जो प्रोटोटाइप, ठीक है, वो जो हमने ऊपर अभी प्रॉप से रिलेटेड चीजें वहां पे कॉल करवाई थी ना, वो हम यहाँ पे ले रहे हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से चिल्ड्रन होगा, ठीक है, कॉलन प्रॉप्स, ठीक है, नोड होगा इसके अंदर। अब ये चीजें मत पूछना कि नोड नहीं पता हमें, ये सारी चीजें जावास्क्रिप्ट के अंदर ऑलरेडी पढ़ा रखी है मैंने, ठीक है। ये ओके, ज्यादा ही हो गया ये, और यहाँ पे इज रिक्वायर्ड लगा देंगे कुछ इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है, इतनी चीज डन। समझ गए कि यहाँ पे की वैल्यू का पेयर बना दिया जो कि डिफाइन कर दिया मैंने, ठीक है। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे हमने रख लिया। अब यहाँ पे Suspense अभी यूज ही नहीं हुआ होगा, कैसे होगा देखिए, पहले तो सबसे पहले हमारा Error Boundary आएगा यहाँ पे, ठीक है, कुछ इस तरीके से, पहली चीज डन। देन इसके बाद में जब Suspense आता है तो उसके साथ में आप, मैंने आपको बताया फॉल बैक कि क्या दिखाना है हमें, जिससे कि समझ सके हम कि क्या हो रहा है वहां पे अभी, करेक्ट है। तो अब मानिए कि मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिया और ये देखिए, ओके, रिमूव हो रहा है यहाँ पे, ये, ये देखिए, ठीक है। अब इसके अंदर आएगा क्या, क्या दिखाना चाहते हो आप, मैं दि-, डिव दिखाना चाहता हूँ, किसका, लोडिंग का, ये देखिए, इतनी चीज डन है। देन इसके बाद में Suspense भी आ गया, Error Boundary भी आ गया। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, अपना ये कंपोनेंट पिक करना है, कट करना है, पेस्ट कर देना है यहाँ पे, ठीक है, इतनी चीज डन। अब देखिए पूरी फाइल में कहीं पे भी रेड शो नहीं हो रहा, परफेक्ट है, ठीक है। इसको थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं, यहाँ पे डन हो गया। इसके बाद चलेंगे यहाँ पे ब्राउजर पे। अब ब्राउजर पे समझने की कोशिश करते हैं कैसे। देखिए सबसे पहले नेटवर्क ऑन करता हूं मैं, ठीक है। पहले तो मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूं, देखिए तुरंत इंस्टेंट आया है, राइट। अब क्या करता हूं मैं यहाँ पे इसको करता हूं स्लो फोर जी और इसको रिफ्रेश करता हूं, यहाँ से आपका एम्प्टी कैच है एंड हार्ड रीलोड। अब देखिएगा क्या होगा यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ रहा है, धीरे धीरे आ रहा है, जो जो चीजें हमने यहाँ पे यूज करी है आपकी, देखिए लोडिंग आपको दिखा पहले, थोड़ी देर के लिए लोडिंग दिखा, एंड लोडिंग के बाद में जब कंपोनेंट उसे सक्सेसफुल मिल गया, तब जाके उस कंपोनेंट के अंदर जो भी हमने टेक्स्ट रखा था वो हमें मिला है यहाँ पे, करेक्ट है। तो इट्स वर्किंग फाइन। अब इसके बाद में नेक्स्ट, अगर मैं यहाँ से मानिए मैं कुछ रिटर्न ही नहीं करवाऊं, ठीक है, और मैं यहाँ से कर दूं आपका कुछ इस तरीके से, तो ये चलेगा। मैं चलूंगा वापस, मैं रिफ्रेश करूंगा, ओके, यहाँ से लोडिंग आएगा बट वो टेक्स्ट नहीं है वहां पे, तो कुछ भी नहीं आ रहा। अब मैं क्या करता हूं यहाँ पे, ये तो हमारा परफेक्ट है। अब मानिए कि मेरे पास में कोई कंपोनेंट ही नहीं है, ठीक है, अब मैं स्लैश कर रहा हूं, मानिए कि मैं मेन को ही वापस डाल देता हूँ, ठीक है, मेरे पास में कोई कंपोनेंट ही नहीं बचा अभी, मैं मेन को वापस लेके आ रहा हूँ, ठीक है, मेन को लेके आने के बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ इसको, और रिफ्रेश करने के बाद क्या एक सक्सेसफुल चलेगा? नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि हमने रैप कर रखा है आपका माई कंपोनेंट को, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अगर मैं यहाँ पे देखिए माई कंपोनेंट मैंने बोला कि भाई मेन हो जाना चाहिए, बट मैंने कॉल क्या करवा रखा है यहाँ पे माई कंपोनेंट, इट मींस कि वो मिसमैच हो रहा है, आप समझ रहे हैं। तो यहाँ पे आपका क्या दे दिया, एरर लोडिंग कंपोनेंट। बट जैसे ही मैं क्या करूंगा वापस से सही कर दूंगा, देखिए मैंने सारे सिनारियो समझा रहा हूं मैं आपको कैसे टेस्टिंग करनी है, कैसे होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है लॉजिक, ठीक है। वापस से मैं आता हूँ आपका, दोबारा मैं यहाँ पे empty cache plus hard reload कर रहा हूँ, एंड देन इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या होगा अब, ठीक है। यहाँ पे अभी ये दोबारा घूम रहा है, स्लो फोर जी पे था, देखिए लोडिंग आया, जस्ट कंपोनेंट सक्सेसफुल आया और यहाँ पे दिख भी रहा है, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है आप, तो यहाँ पे आपका समझ में आ गया ये। अब आप चाहेंगे कि नहीं मेरे को तो लोडिंग दिखाना ही है भैया, तो मेरे को वो कैसे मिलेगा, ठीक है। तो देखिए उसके लिए क्या करना होगा नेक्स्ट, उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ इसको कमेंट कर लेता हूँ, नीचे आ जाते हैं, then const my component same, ठीक है। जो मैं अभी इससे पहले सबसे पहले मैं ये जो सिखाने की कोशिश कर रहा था इसी मेथड के साथ चल रहा था मैं, फिर मैंने सोचा नहीं पहले प्रॉमिस वाले से पहले वो सिखाते हैं जो बाय डिफॉल्ट हमें मिल रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ आपका न्यू प्रॉमिस, ठीक है, पहली चीज, एंड देन इसके अंदर आपका रिसॉल्व एरो फंक्शन है ये भी, ओके सॉरी एरो फंक्शन है ये भी, एंड द कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। सेट टाइम आउट होगा आपका यहाँ पे, ओके। देन इसके बाद में सेम इसके अंदर भी आपका एरो फंक्शन रिसॉल्व आएगा सबसे पहले तो आपका, एंड इंपोर्ट क्या करवाओगे आप यहाँ पे, देखिए किस लिए करवा रहा हूं मैं कि जिससे लोडिंग पकड़ सको आप। अगर आपसे इंटरव्यूअर ने कहा कि लोडिंग दिखाओ मेरे को, तो लोडिंग दिखाने के लिए आपको पता भी तो होना चाहिए कैसे दिखाना है वो, ठीक है। मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पे 5000 कर देता हूँ, जो कि आपका 5 सेकंड के लिए होता है, ठीक है। आप चाहें तो 2 सेकंड के लिए भी लगा लेना, बट इतनी ही चीज मैंने डिफाइन कर दी देखिए प्रॉमिस के साथ में, न्यू प्रॉमिस डिक्लेयर करके, ठीक है। वापस चलते हैं हम यहाँ पे, सेम यहाँ पे आपका सेम आपका हार्ड करना है, हार्ड रिफ्रेश करेंगे, एम्प्टी कैशे के साथ में हार्ड रिफ्रेश मारा मैंने। एंड अब वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपका लोड हो रहा है, ये देखिए लोडिंग आपको दिख रहा है, कंटिन्यूअसली लोडिंग दिखेगा जब तक वो सेट टाइम आउट चलेगा आपका। देन कंपोनेंट होगा तो सक्सेसफुल कंपोनेंट के अंदर की चीजें दिखेंगी, अगर नहीं होगा तो एरर आपको दिखेगा ही दिखेगा। तो आपको Error Boundary भी मैंने समझा दिया, आपको मैंने ये मेथड भी समझा दिया किस तरीके से करना है ये वाला मेथड, करेक्ट है, और आपको ये सिंगल मेथड भी मैंने समझा दिया, और लोडिंग का तो आ ही रहा है यहाँ पे सारी चीजें। तो उम्मीद करता हूं कि जो मैंने इसके अंदर इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चन रखा था कि Lazy Loading कैसे यूज करते हैं, Suspense कैसे यूज करते हैं, यूज स्टेट, यूज इफेक्ट और आपका Error Boundary, ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे कवर कर दी हैं गाइस। और आप इसकी प्रैक्टिस करें, कहीं पे भी दिक्कत लगे आपको तो कमेंट कर सकते हैं आप, और जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई हैं उसकी प्रैक्टिस करें। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए till then bye bye guys.